नमस्ते दोस्तों, welcome back to the Shreya's entertainment box. आप मुझे Instagram और Facebook Page पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मूवी की करंट I M D B rating है सिक्स पॉइंट सेवन, जो आगे जाकर शायद फ्लक्चुएट हो सकती है। बिल्कुल देरी ना करते हुए आज हम बात करेंगे नेटफ्लिक्स के रिसेंटली रिलीज मूवी के बारे में, जिसका नाम है Enola Holmes. वेल, Holmes सुनकर आपको शर्लॉक होम्स की याद ज़रूर आई होगी, है कि नहीं? तो just to clear your doubts, Enola Holmes Sherlock Holmes की छोटी सिस्टर हैं मूवी में। अब आगे बढ़ते हैं। Enola Holmes का रोल प्ले किया है मिली बॉबी ब्राउन ने, शर्लॉक होम्स का हेनरी कैविल और माइक्रॉफ्ट होम्स का रोल प्ले किया है सैम क्लैफलिन ने। मूवी को डायरेक्ट किया है हैरी ब्रैडबियर ने। चलिए अब कहानी पर आते हैं। ये कहानी शुरू होती है अठारह सौ चौरासी से, जब इंग्लैंड में Enola Holmes का जन्म हुआ था। एनोला को अकेले उसकी माँ ने पाल पोस कर बड़ा किया था, क्योंकि उसके पिता की मृत्यु हो चुकी थी। एनोला की माँ यूडोरिया होम्स ने उसे लड़कियों वाले काम नहीं सिखाए, बल्कि हमेशा फिज़िकल ट्रेनिंग दी, जैसे कि धनुष चलाना, टेनिस खेलना और बहुत कुछ। एनोला बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की भी थी, अपने भाई शर्लॉक की तरह। एनोला की माँ उसे कई सारे सीक्रेट्स भी रखती थी और कहती थी प्राइवेसी रखना बहुत ही ज़रूरी है। अपने सिक्सटीन्थ बर्थडे के दिन जब एनोला सोकर उठती है, तब देखती है उसकी माँ घर पर कहीं नहीं है। एनोला की माँ ने कुछ उसके लिए गिफ्ट रखा था, पर वो भी फिर भी उदास थी, क्योंकि उसकी माँ ने उसे खुद गिफ्ट नहीं दिया। कई सालों बाद शर्लॉक और माइक्रॉफ्ट घर वापस आते हैं और उन्हें रिसीव करने के लिए एनोला स्टेशन जाती है। पहले तो दोनों एनोला को पहचान नहीं पाते, क्योंकि उन्होंने एनोला को बचपन में देखा था। दोस्तों, एनोला अपने दोनों भाइयों से काफ़ी साल छोटी है उम्र में, जैसा कि आपको देखकर पता चल गया होगा। घर आकर माइक्रॉफ्ट और शर्लॉक को पता चलता है कि उनकी माँ कहीं गायब हो गई है। माइक्रॉफ्ट और शर्लॉक कुछ इन्वेस्टिगेशन करते हैं और माइक्रॉफ्ट एनोला का गार्डियन बनने को डिसीजन लेते हैं और शर्लॉक से उनकी माँ को ढूंढ निकालने को कहते हैं। मूवी में माइक्रॉफ्ट को थोड़ा कठोर दिखाया गया है। वो चाहते हैं कि एनोला अच्छी एजुकेशन हासिल करे और सही तरीके से रहना सीखे, लेकिन एनोला ये सब नहीं चाहती थी, इसलिए शर्लॉक से मदद मांगती है, जो थोड़े शांत और अंडरस्टैंडिंग थे, पर वो उसकी मदद करने से मना कर देते हैं। रात को एनोला अपनी माँ के दिए हुए गिफ्ट को दोबारा देखती है, जिसमें कुछ क्लूज़ थे। बाकी क्लूज़ ढूंढते ढूंढते एनोला को कुछ पैसे मिलते हैं और लोकेशन भी पता चलता है। एनोला अपने भाई शर्लॉक के बचपन के कपड़े चुरा लेती है, जिससे वो एक लड़के जैसे दिखे, और घर से भाग जाती है।
अगले दिन सुबह जब माइक्रॉफ्ट एनोला के कमरे में जाते हैं तब देखते हैं एनोला गायब है। दूसरी तरफ एनोला को ट्रेन में एक वाइकाउंट ड्यूक्सबेरी नाम का लड़का मिलता है जो अपने घर से भागा हुआ था और एक प्रिंस था। एनोला उसे कंपार्टमेंट से निकल जाने को कहती है क्योंकि वाइकाउंट को एक पीछे आदमी पड़ा हुआ था जो शायद उसे मारना चाहता था। कुछ देर में वो आदमी वाइकाउंट को पकड़ लेता है और ट्रेन से बाहर लटका देता है। एनोला ना चाहते हुए भी उसकी मदद करती है। कोई और ऑप्शन ना देखते हुए दोनों ट्रेन से जंप कर जाते हैं अपनी जान बचाने के लिए। एनोला और वाइकाउंट अब एक साथ थे और दोनों कुछ खाने के लिए ढूंढते हैं। एनोला वाइकाउंट से कहती है उसे बाल कटा लेने चाहिए ताकि उसे कोई पहचान ना सके, और खुद ही उसके बाल काट देती है। उसके बाद दोनों लंदन पहुंचकर अलग अलग हो जाते हैं। शर्लॉक माइक्रॉफ्ट से एनोला के बारे में पूछते हैं। माइक्रॉफ्ट कहते हैं पुलिस उसे ढूंढने की कोशिश कर रही है और शर्लॉक को बस उनकी माँ को ढूंढने को कहते हैं। शर्लॉक को न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल दिखता है जहां लिखा था दो लड़के ट्रेन से कूद गए थे। शर्लॉक समझ गए थे वो दो लड़के नहीं बल्कि उनमें से एक एनोला होगी। एनोला हमेशा कंफर्टेबल और सिंपल कपड़े पहना करती थी, लेकिन लंदन पहुंचने के बाद वो अपने लिए नए और डिज़ाइनर कपड़े खरीद लेती है और रहने के लिए एक रूम भी जो काफ़ी छोटा सा था। एनोला फिर अपने क्लूज़ पर काम करती है और अपनी माँ के लिए एक न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल भेजती है कुछ कोडेड मैसेजेस के साथ जो सिर्फ उसकी माँ डिकोड कर सकती थी। एनोला को याद आता है कि उसकी माँ एक लंदन के एक एड्रेस पर हमेशा लेटर्स भेजा करती थी जो उसे याद हो गया था। एनोला उसी एड्रेस पर पहुंच जाती है और एक एडिथ नाम के लड़की से मिलती है जो मार्शल आर्ट सिखाती है और एनोला की माँ को जानती है। एडिथ एनोला को देखते ही पहचान जाती है और उसने एनोला को बचपन में ट्रेनिंग भी दिया था। एनोला को एक और क्लू मिलता है एली हाउसमैन नाम का, और डिकोड करने पर पता चलता है वो नाम था लाइम हाउस लेन, जो एक बंद पड़ा हुआ फैक्ट्री था जहां पर काफ़ी सारे केमिकल और एक्सप्लोजिव्स रखे हुए थे। एनोला समझ जाती है कि उसकी माँ के दिमाग में कुछ बड़ी प्लानिंग चल रही थी। एनोला जब वहाँ से बाहर निकलती है तब वही आदमी उस पर अटैक करता है जो ट्रेन में वाइकाउंट के पीछे पड़ा था, पर एनोला किसी भी तरह से अपनी जान बचाकर भाग निकलती है। एनोला को लगता है वाइकाउंट की जान खतरे में है, इसलिए वो अपनी माँ को ढूंढने के बजाय पहले वाइकाउंट को बचाने का सोचती है। एनोला अब वाइकाउंट के घर यानी कि महल में पहुंच जाती है जहां उसकी मुलाकात होती है लेस्ट्राड से। जैसा कि आपने शर्लॉक होम्स के सीरीज़ या मूवी में देखा होगा, लेस्ट्राड एक पुलिस ऑफिसर हैं और शर्लॉक के काफ़ी अच्छे दोस्त भी हैं। एनोला कहती है वो शर्लॉक की असिस्टेंट है, लेकिन लेस्ट्राड और एनोला में काफ़ी देर तक बहस हो जाती है कि दोनों में से शर्लॉक को कौन ज़्यादा अच्छे से जानता है, पर महल वाले उन दोनों को बाहर निकाल देते हैं ये कहकर कि उन दोनों की मदद नहीं चाहिए वाइकाउंट को ढूंढ निकालने में।
शर्लॉक एडिथ के पास पहुंच जाते हैं और एडिथ कहती है एनोला को शर्लॉक की मदद की कोई ज़रूरत नहीं है और वहाँ से चले जाने को कहती है। एनोला फिर जंगल में चली जाती है और उसे एक ट्री हाउस दिखता है। एनोला को पता चलता है वाइकाउंट को फूल पौधे का बहुत शौक था। तब वाइकाउंट की ग्रैंडमदर आती है और एनोला से कहती है अगर उसे वाइकाउंट मिले तो उसे बता देना कि वो उसकी बहुत केयर करती है और घर जल्दी वापस आने को कहती है। एनोला एक फ्लावर मार्केट पहुंच जाती है जहां वाइकाउंट मिलता है। एनोला उसे अपने होटल के कमरे में ले जाती है। एनोला कहती है कि वाइकाउंट की जान खतरे में है और उसे कोई मारना चाहता है। उसके पिता को भी किसी ने मारा था और शायद वही इंसान वाइकाउंट को भी मारना चाहता है। कमरे में लेस्ट्राड पहले से ही छुपे हुए थे और उन दोनों पर अटैक कर देते हैं। एनोला कैसे भी वाइकाउंट को भगाने में कामयाब हो जाती है और ख़ुद को सरेंडर कर देती है। माइक्रॉफ्ट एनोला को उसी स्कूल में ले जाते हैं जहां उसे पहले से ही भेजना चाहते थे। एनोला वहां पर बिल्कुल खुश नहीं थी क्योंकि वहां हर चीज़ सिखाई जाती थी कि कैसे हंसना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए, कैसे खाना चाहिए और बहुत कुछ। शर्लॉक एनोला से मिलने जाते हैं और कहते हैं वो एडिथ से मिले थे और लाइम हाउस लेन भी गए चले गए थे, पर उनकी माँ को अभी तक ढूंढ नहीं पाए। शर्लॉक एनोला को उसके बचपन का एक टॉय देते हैं जो उनकी माँ ने अपने बेड के सिरहाने में रखा था और साथ ही साथ एक न्यूज़पेपर भी देते हैं। शर्लॉक एनोला से ये भी कहते हैं कि वो उसकी बहुत केयर करते हैं। एनोला अब अपने हॉस्टल के कमरे में चली जाती है। कुछ ही देर बाद उसके कमरे में एक बड़ा सा पार्सल आता है। उस पार्सल में से सरप्राइजिंगली वाइकाउंट बाहर आता है जो उसे मिलने और ले जाने के लिए आया था। एनोला बड़ी चालाकी से अपनी हेडमिस्ट्रेस मिस हैरिसन को चकमा देकर वहाँ से भाग निकलती है। वाइकाउंट कहता है अब हमें लंदन चले जाना चाहिए, लेकिन एनोला मना करती है और कहती है वाइकाउंट के अंकल हैं जो उसे मरवाना चाहते हैं, शायद पैसे या प्रॉपर्टी के लिए। इसलिए एनोला वाइकाउंट को लेकर महल में चली जाती है। वही आदमी दोबारा आ जाता है जो वाइकाउंट को मारना चाहता था। एनोला उसे मार गिराती है और मरने से पहले पूछती है किसने उसे भेजा था, और वो आदमी कहता है इंग्लैंड, और मर जाता है। तब तक वाइकाउंट की ग्रैंडमदर आ जाती है और वाइकाउंट पर गोली चला देती है। वो कहती है वाइकाउंट और उसके पिता किसी और पार्टी को वोट देना चाहते थे और इसलिए उनको वाइकाउंट और उसके पिता दोनों को मारना पड़ा। हमें लगता है वाइकाउंट मर चुका था, लेकिन कुछ देर बाद वो उठ जाता है क्योंकि उसने बुलेट प्रूफ जैकेट यानी कि कवच पहन रखा था। अगले दिन शर्लॉक लेस्ट्राड के पास जाते हैं और कहते हैं वाइकाउंट की ग्रैंडमदर को अरेस्ट करने के लिए। दोस्तों, दरअसल बात कुछ ऐसी थी कि एक रिफॉर्म बिल पास होने वाला था जो इंग्लैंड को बदल देगा, डेवलप करेगा और मॉडर्न बनाएगा, लेकिन वाइकाउंट की दादी नहीं चाहती थी कि ऐसा कुछ हो, इसलिए वो वाइकाउंट और उसके पिता को मारना चाहती थी जो उस पार्टी के साइड थे।
अब वोटिंग का दिन था और एनोला वाइकाउंट से मिलने जाती है। एनोला और वाइकाउंट एक दूसरे को पसंद करने लगे थे और एनोला दूसरी जगह शिफ्ट हो गई थी क्योंकि वाइकाउंट की माँ ने उसकी जान बचाने के लिए रिवॉर्ड में पैसे दिए थे। एनोला घर जाते वक्त एक न्यूज़पेपर देखती है जिसमें उसकी माँ का एक मैसेज था। डिकोड करने के बाद उसे पता चलता है उसमें रॉयल एकेडमी का एक एड्रेस था और वो समझ जाती है ये मैसेज उसकी माँ ने नहीं बल्कि शर्लॉक ने भेजा था। एनोला वहाँ चली जाती है लेकिन भेस बदल कर, ताकि माइक्रॉफ्ट या शर्लॉक उसे पहचान ना पाए। शर्लॉक माइक्रॉफ्ट से कहते हैं कि अब वो एनोला के गार्डियन बनेंगे और माइक्रॉफ्ट मान जाते हैं। एनोला अपने बचपन का टॉय एक जगह पर रख देती है और शर्लॉक समझ जाते हैं एनोला वहाँ पहुँच चुकी थी। एनोला जब अपने घर पहुँचती है तब देखती है उसकी माँ उसे मिलने आई थी और कहती है मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है, मुझे यहाँ से जल्दी निकलना होगा, क्योंकि वो एनोला की जान खतरे में नहीं डालना चाहती थी। उसकी माँ बहुत खुश थी कि एनोला और शर्लॉक एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे थे और जो रिफॉर्म बिल पास हुआ उसके लिए एनोला पर बहुत प्राउड फील कर रही थी। दोस्तों, हमें ये बताया तो नहीं गया कि एनोला की माँ का आखिर प्लान क्या था, बट इतना तो समझ सकते हैं कि रिफॉर्म बिल से ज़रूर रिलेटेड होगा और बाकी भी बड़े प्लान्स होंगे। मूवी के आखिर में enola holmes को दिखाया जाता है जो कहती है वो एक डिटेक्टिव है और कोड्स को डिकोड करती है और हमारा फ्यूचर हमारे हाथ में है। और ये मूवी यहीं ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों, thanks for watching my video. I hope ये मूवी का स्वीट एंड शॉर्ट एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे दूसरे मूवीज़ या सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए stay tuned and don't forget to like, subscribe and share. Bye bye.